निवे सरमनिय दर्ष्यनं मन्दहा सरुचिराननाम् भूजं पूजितं सुरनरोत्तमेरमुदा धर्मनन्दनमहम् विचेंतये ओमवतारिने स्री स्वामिनारायनायनमो नमह स्री सहजानन्दायनीलकंठायच नमो नमह स्री गुरुचरणकमलेभ्यो नमो नमह बोलो स्री स्वामिनारयन भगवाननीम श्री हरे कृष्यन महराजनी जय स्री घनस्याम महराजनी जय कथा सांबलनारा बदाज भक्तोंने खूब हित्ती जय स्री स्वामिनारयन वला भक्तो श्री हरे चरित्त्रामृत सागर पूर्चोथू तरंग चुम्मो तेर्मो आपने सांबलिये छिय चूडा गाम्मा भगवान श्री हरे अति अधभूत वात करी कई-कई वात करीनों मुख्य सार थोड़ो जोईलिये महराज एम कहे छे अमारी वात दिव्य छे पण जेनू वर्तन दिव्य होई तेना अंतरमाज आवात टके छे समझाई छे अनि ए वात नों लाब लई सके छे महराज कहे छे माईक जीव अमारी अमाईक वातों ने नहीं समझी सके एकला माटे सतसंगी जन भये हे जेते ब्रह्म रूप करना हेते जितला सतसंगी संतों ने भक्तों छे ए बधाने अमारे ब्रह्म रूप करवा छे माईक भाव टाली नाखो छे जियां सुधी माईक भाव छे त्यां सुधी महराज नी वातों समझावानी न थी ब्रमरूप करवा छे मान औने अपमान एज्यासुदी नडे छे त्यासुदी समझुग अपणामा माईक भाव पुषकल छे ओर नहीं मतलब हमारे ब्रमरूप करना निर्धारे अमारे विजो कोई मतलब अजन थी जीवोने ब्रमुरूप करवा एना मातेज अमें बद्धू करिये छिए उत्सव करिये छिए जीवोने ब्रमुरूप करवा माते जीवोना माईक भावने टालवा माते सुन टालवा माते? सुन टालवा माते? माईक भाव टालवा माते माईक भाव एटले कैयो, मान, अपमान, सूख, दूख, सारू, नर्सू, सानुकूल, प्रतिकूल, आ बदू ज्यासुदी जिवन्य नडे छे, एनुज नाम माईक भाव ओर नहीं मतलब हमारे ब्रह्म रूप करना निर्धारे, हरिसम कोईन माने सारा, येही ब्रह्म रूप द्रढ निर्धारा, जेने भगवानमा सार मनाई गयो होई, येने ब्रह्म रूप कहवाई स्रीजी महराज जे वातों करे छे, थोड़ी थोड़ी वधी वातों आपड़े जोहीली दी, जे मुख्य नो सार छे, महराज जेम कहे छे, सरपने दूध पावा थी, एमा के अम्रूत नी उरुद्धी नती थती, उल्टानू जेरज वधे छे, एम जेनो माईक भाव टलो न थी, एवा अभिमानी, अहंकारी जिवोने आउग्नान आपसो, एना थी एनू ग्नान नती वधवानू, उल्टानू एनू अग्नान वध से, एनू अहंकार वध से, एना थी समाधने नुक्सान पण वधारे थासे, अदभूत महराजे वात करी छे, जीवन जीवा माटे आ मध्धी वादो काम नी छे, आजए घरे घरे माता पितान एक प्रस्न होई छे, के अमारा दिक्रा अमारी वात मानता नथी, अमारी वात समझता नथी, येनो जवाप पण आ माले छे, पिता जो महराज्मी जstore समझी सके, के दिक्रा नी जे टली स्थिती छे, जे लेवल छे यह ना करता उची वात वधारे करे तो सुनू थाई ? सुनू थाई ? तमें बदा बेठा चुना में संस्कुरूत मा कथा करिये तो सुनू थाई ? हमजी गया पूजन भगत काँ समाधी था यह यह उपाधी थाई । बेवाद यह त्रिजूना थाई कसो ? सामेनु पात्र एनी केटली लाइकात छे येना करता वधारे कोईपण वात आपवामा आवे विचार्याविना आपवामा आवे त्यारे परिणाम सानोकुल नथी मलतु आपड़े गईकाले सांबलता हता वचना मुरुतमा स्रिजी महराजे अदभूत वात करी समजण केवी होई मेकाले कायो हतु करोडो प्रकार्नी समजण छे भणवा माते समजण जोईए मंदीरे आवा माते समजण जोईए विश्योती बचवा माते समजण जोईए सत्संग करवा माते समजण जोईए अज़्यारो लाखो करोडो प्रकार्नी समजण माती सवथी पेल्ली समजण जे जीवने आगल लई जाईज़े संसार मा अने सत्संग मा जो तमारे आगल वधवू होई महराजने गुरुजीने संतोने भक्तोने वधारे राजी करवा होई आपडा जीवनने वधारे सफ़ल बनावू होई तो कई समजण वचनामरुच्छे अंत्यनू अग्यार्मू स्रीजी महराजे सिता जीनी समजण नी वाद करी थोड़ा महराजना प्रसादिना सब्दो वाचू छू जानकी जीने रामचंद्र जीए वनवास दिधो जानकी जी एकले कोण सिता जीनू बिजु नाम सुँआतू जनकना दिकरी होवाने कारणे एनु नाम पड़ू जानकी मोळ नाम हतू सिता जानकी जीने रामचंद्र जीए वनवास दिधो त्यारे जानकी जीए अतिसे विलाप करवा मांड़ो त्यारे लक्षमन जी पण dual दिलगीर थया पच्छी सिता जी लक्षमन जी प्रत्य बोल्या जे हुँ मारा दुक सारू नथी रोती उतो राम चंद्रजीना दुख सारू रोव छू सा माटे जे रखुनात जी अती कुरुपालू छे ते लोकापवाद सारू मने वनमा मुकी पण हवे एम विचारता हसे जे सीताने में वगरवाके वनमा मुकी छे एम जानीने कुरुपालू छे ते मनमा बहुँ दुख पामता हसे माटे राम चंद्रजीने कहे जो जे सीताने तो को काई दुख न थी वालमी की रुशीना आश्रम मा जहिने सुखे तमारू भजन कर से माटे तमे सीताने दुखे करने कई दुख पाम सोमा एम सिता जी ए लक्ष्मन जी साथे कही मोकल लियू पन कोई रिते राम चंद्र जी नो अउगुण लिधो नहीं आपड़े कल्पना करी सक्किये भगवान राम सिता ने जंगल मा काड़ी मुखे उच्किवाई नाम तो कोईनो वाक अपराधपन नोतो अगतो सुरेश्मामा अने तेम छता सिता जी आवी समझन राखी सिता जी रडता हता येपन रामना दुखे करीने आटलो भगवान राम चंद्र जी मा अहोबाव राख्यो महराज हम कहेचे आवू थयू तो पन भगवान रामचंद्रजी नो कोई पन रित्य अवगुण न लिधो अवे आवी रित्य जियां सिताने रामनो संसार होई त्यां प्रोब्लेम थाए खरो थाए खरो मामा वचना मृत्मा जियां जियां महराजे वाद करी जे भगवानने भगवानना भग्त नो गुण लेई छे ए दिवसे दिवसे उरुद्धिपा में छे दिवसे दिवसे नो सत्संग मा रंग वधतो ने वधतो रहे छे अउगुणने जुए छे दिवसे दिवसे घटतो जाई छे महराजेम बोले अचना मुरुतमा अमासना चंद्र जेवो होई अमासना चंद्र मा तेज होई अमासना चंद्र जेवो होई भगवानने भगवानना संद एनो निष्चय एने महिमा जेम जेम वत्तो जाई तो ए वाद छे केनी वाद छे बहुस समझवा जेवी छे गूण अने अवगोण ए सिद्धा मानसना समझन साथे जुड़ाईला तत्वो छे सिता जी रडता हाता येनू दूख जो लक्षमन जी रडवा लाग्या एटले के माहराजनो केवानो आसाई एम छे कि लक्षमन जी दुखी थया केहे माता जी तमारो आतलो बदुख त्यारे सिता जी एक खुलासो करियो केहूं माहराज दुखने माटे नती रडती हूँ तो वालमेकी रूसीने आस्नम माझे सुखेती भजन करीश आतली परिश्थिती चे तोपन वजना मृतमा माहराजेम कहे अमे कोईने काधी मुक्यो होई सत्संग माथी विमूख करियो होई एकलो होई और एनी पासे कोई बिजो विमूख सर्को जीव आवे और भगवानने भगवानना संतनु घसातु बोले तो एम कहे हूँ तो एनो वेचान छू येने जिये करू ते सारू करू आम कही दे पड़िनी वातमा भळे नहीं तो मानवू येनो सत्संग मा पायो अचल थयो जे बुलो आवी समझन छे आजे मामा आप एली समझन बहुत समझवा जेवी वात छे आपने वात सांबले येतीने महराज येम कहता अमारा मनमा येम थाए के बदाने मुक्तानंद स्वामी जेवा करी मुक्ये तो साचवाज न पड़े बाकी तो काचना वासन नी जेम सोकेस मा राखवा न सोबना गाठिया तरीके जो उप्योग करो जो थोड़ूपन प्रेसर लाग्यों येने थोड़ूपन ठोकर वागी तो तुकड़ा थई जाई येम सत्संग मा घणा बदा सोपीस नी जेमज होई क्यारेक येने मान अपमान नी ठोकर वागे त्यारेक सानुकुलता प्रतिकुलता नी ठोकर वागे क्यारेक सुख के दुख नी ठोकर वागे क्यारेक धंदामा अप डाउन थाए तो सुथाए काचना वास्वन नी जेम टुटी जाए बीजी समझन वचनामुर्त मां महराजे बतावी आजे आपने समझन जे सत्संग मां अने संसार मां जरूरी इचे आ पेल्ली समझन अगल वध्वा माटे जरूरी जे संसार ने सत्संग बन्ने जेग्याई जो नेगेटिविटी मानस ना मनमा विचार नेगेटिव एटले आउगुण सम्मंधिज विचारो चालू थया तो आ संसार मा मानस 11 पन सुखे जिवी सकतो न थी बालकोनी सिबीर मा मारो विचाई छे गुणक ग्राही द्रश्टी पोजिटीव थिंकी ए विचाई पर गणू बदू रिशर्च करू आपड़ा धर्म सिवाई पन दुनिया भरना धर्मो एकज वात उपर माने छे तमे बिजामा दोस जुओ छो ए दोस एमाँ छे के नथिये पच्छिनी वस्तु पन ए दू ए दोस तमारा जिवनमा आवे छे बिजी वस्तु ए दोसनु दुख सामेवाडा व्यक्तिने केटलू छे पच्छिनी वाद पन ए दोसनु दुख तमारा अंतरमा थसे थसे ने थस समझन जे आत्यांतिक कल्यान माटे जरूरी समझन छे जे स्रेष्ठ मा स्रेष्ठ समझन छे आ समझन मुक्तानंद स्वामी नी छे दादा खाचर नी छे जीवुबाने लाडूबानी छे कई समझन सामझन जो वरतालनू वचनामृत विश्मु जेने जेवु जानियू जोईए तेवु यथार्थ जानियू होई आने सार कहवाई आने असार कहवाई पच्छी एक भगवाननी मुर्तिविना जितला मायक आकार छे ते सर्वे अतिशे दुखदायक छे अने नास्वंत छे एम जाने अने पोताना देह इंद्रियों ने अंत्रकरण ते थके नोखो आत्मारूप जाने पच्छी एने कोई उपदार्थ न थी जे मोह पमाडवाने समर्थ थाई अवे आवी स्थिती जनी थे होई ने मोह थाई मुक्तान समी गायू ने रेश्यामत मे साचुनानू बेजो सर्वे दुख दायक जानू केवी वाद करी भगवाननी मुरूती अने भगवान सम्बंधी आकार येने सत्य जाने अने बाकी बद्धू दुख दायक अने नास्वंत जाने वचना मुरूत्मा एक नानो बालक रमे छे गय काले आपड़े वाद सांबली रेतिनू मकान बनेवू तुटी गयू ये रडे छे येना पिता रडता न थी कारण सुँ बालक ने हजी अग्णान छे अने पिता ने अवे समझाए गयू छे सोनाना घरेनाना मालिक सेट छे उचीना आयपा छे जे लए गया छे ये नाथी खोवए गया अत्ती दुखी ये रांथे गयो मानस मैना सुधी खावानू न भैवू ये रडे छे रडता रडता सेट पासे आवे छे वाद रजू करे छे सेटने रंच मात्र दूख नती थत घरे खोवए ऐने खबर छे सेटे जारे खुला सो कड्रो त्यivent भिखारी मानस दुखी मानस पन तुरंत सुखी थे गयो कारण सुधी जेमचे म जे वस्तु जेम छे एम समझाई एक ग्नान छे ये साथी समझन छे अन्ते एकत सत्य समझवानू छे एक भगवान नी मूर्ती सत्य छे बाकी कोई सत्य नथी आकलू जो समझाई जाए एक बालक धमाल करतो एना पिताने अकला मन न थाई कारण बालकनो स्वभाव जानेच एक बालक तो धमालाच करे पणे मोटो थेन धमाल करे तो तो अकलाई जाए कोई पन वस्तुना स्वरूपने यथरत जानवू एक जनान छे ए समझण छे एमा पन स्रेश्ट्य समझण भगवान सत्य छे बाकी बद्धू असत्य छे भगवान सास्वत छे बाकी बद्धू नस्वंद छे भगवान सुखदायक छे ए सिवाई नी बद्धी वस्तु केव तो बाजु वाड़ू सू केसे आसित बगत समझीगे नंतमे कारेलू कडवू नहोँ तो क्या गड़ू होई और गड़ू नहां कारेलू के वाई कारेलाना स्वभाव जानता नथी ये कारेलाने खासे ये दुखी थोसे पण जे कारेलाना स्वभाव ने गुण ने जाने छे इतो कडवू लागे छे छता प्रेम्थी खासे के ना गणालuję गर्वा कारेलाना रस पिवे छे ये अमेरीका मा ढगलो लोखों पिवे छे वे चाई छे मगलेourd आरिस भगड पण पिवे छे ओ पन एक केम पिवे छे एना स्वरूप ने पण जाने छे इनी कडवास ने गुणोरया चेने पन जाने चे, यह कडवा कारेलाने पन जाने चे, यहना गुणने पन जाने चे, अनि एना परिणामे ए दुखी थता नथी, उल्टाना जमे चे, बस महराज बहु अधभूत वाद करेचे आ जगत आखोंचे ने आवुँचे, यहमा कडवास चे, यहमा ति जिवनमा समझवा जविवाद भगवाने दर्यक ने सूख अने दुख साथे जाय पूछे। साथे जाय पूछे। जुपडीमा रहनारा मानसने हजार रूपयानू सूख छे तो हजार रूपयानू दुख छे। बंगला मा रहनारा मानस ने लाक रूपयानू सुख छे तो सामे लाक रूपयानू दुख छे महल मा रहनारा मानस ने करोडोनू सुख छे तो करोडोनू दुख छे एतले आत्माहत्या महलो मा रहनारा करे छे कार्ण केनु दुख एकलू मोटू होई ये दुख ज्यारे आवी पड़े त्यारे भार सहन नती करी सकता गरी बाकी जिनगी दुखी होई तो इसुख इन जिम जिवी जाई छे येनु दुख नानू छे समझो छोने नाना दुख वाड़ा मान सम्मेशा सुन विचारे छे मारू सुक केम वदे हजार रूपयानू लाक केम थाई इसुख वधरवा जाई एकले हामें दुख पण वदी जाई दुख वधे पचिसू करे दुख घटडवा मेनद करे दुख घटडवा मेनद करे पास सुख पन गटी जाई ठाकोर जे ज्यां राख्या छे जेम राख्या छे जेतलामा राख्या छे एतलामा संतोस मानवो एना थी मोटू कोई सुख छे नई संतोसह परमम सुखम सास्त्रम कहे छे संतोस जेव बिजु कोई स्रेष्ट सूख न थी सूख पदार्थमा न थी सूख मानसना मानसिक विचारो मा छे समझन द्वारा संतोस जयारे जीवना मनमा आवी जाए त्याने बद्धी जीए सूख छे केटली सरस महरत वाद करे सांबलो आवी रिते जिना अंतरमा गेड पड़ी होई इंद्रियो प्रवर्ति मार्गने विशे सर्वे अनुलोम पणे वर्ता होई तोपन ते कामादी केकरनेक सोभने न पामे येवो जे हरी भगत होई ते त्यागी होई अथ्वा ग्रहस्त होई तेनार दै माथी कामाद एकनू बेज नास पामे जाई जे कारणे केने समझाए गयू तमारी आक्सा में मिठा मज जेवा दुधमा तमें सर्पनी लाड पड़ता जोई होई तो पीवा नीच्छा थाई बोलो पराणे कोई पाई तो सर्पनी अन लाड दुधमा पड़ी पची पीवा नीच्छा नस थी ती यहम गम्यवू सारू रूप छे पणि ये रूप मा सूँ दुखरी उचे देखाई एकवार अनू भवाई जाई तो पच्छे ने क्यारे पणि इच्छा थाई रूप मा महपा में आसकती थाई हवे जो महराद सूँ कहे छे एवो जे होई तेज सर्व हरी भगत मा स्रेश्ठ वेश्णव छे त्यागी के ग्रही एनो कोई मेल नथी महराद नी वाद हरीस भगत सूँ त्यागी के ग्रहस तेनो कोई मेल नथी जेनी समझन मोटी तेने जे सवथी मोटो हरी भगत जानवो आ सत्संग के नो छे समझन नो छे आ सत्संग मा आवी निसू करवानू छे आवी समझन द्रड करवानी छे आ सत्संग मा आवी निसू करवानू छे छे आपड़े जो त्यारे समझवाजे सांबलवाजे तो आपड़े तो दोर एटली निची भूमिका मा जिविये छी हजी आ वातो समझी सक्के एवी भूमिका पण नथी तमारी नी अमारी पण नथी हरीस बैबोव उची वातो छे आपड़े थोड़ा हजी निचे बिगिनर्स लेवल थी आपड़े चालूग थाईए कि सुमवाज समझवी जरूरी छे जुओ प्रामानिक्ताना पंदर सोपान अनसमझू मानस दंभ करे काले वातती ने दंभ थी पाखन थी सावधान थावू सत्यना नामे असत्य एटलू बदू फूईलू अने फाईलू छे कि सत्यने ओलखुओ घुरू पड़े छे महराजे केटली छनावट काले करी अनसमझू मानस छेतरवाजाई दंभ करे पाखंड करे कपट करे समझू मानस जेवो होई एवोज समाज मा देखाई येनू नाम प्रामानिक प्रामानिक ताना पंदर स्वपान समझण नाज प्रकार छे बद्धी मुख्य महत्वनी समझण कोईक लेखक के आमा समावी छे इल येखक ने पन आपड़े धन्यवाद आपिया सव थी प्यल्ली वाद पंदर वाद वस्तू समझवानी छे आपड़े केटली वस्तू हो समझू मानस ना जीवनमा सदा आनंद होई सु होई नानो बालक थोड़ी वारमा रड़े थोड़ी वारमा हस्य है पन एज बालक युवान थाइन समझू थाइन प्रोड़ थे जाए पच्छी यहम्मेसा क्यो होई वारे वारे रड़े नहीं रड़े घड़ी घड़ीक मां रड़ा करे तो लोकोई ने सुखे मुरख केई पच्छी समझू मानस ना जीवनमा सदा आनंद होई सदा हस्मू को होई एना चहरानो आनंद यहनी आसपासनी व्यक्तिने पण सतत प्रभावित करतो होई एक्यक वाद समझवाजेवी जे यहने आनंद मा जोईनी आसपासना मानसोपन केवा थाई जे आनंदित थाई जे आपड़ा पुझ्जेपाद गुरुजीनु जीवन आजे पन आपणने प्रेरणा आपेचे तमें जानोचु केवी रिते आतली प्रवरुती होई आतलू व्रत चालतू होई पन 11 पन तमने एम लागेनी गुरुजी थाग्या जे उदास्ट छे गुरुजी ए घणीवार अपने वाद करी छे क्यों व्यास्पीट पर आवूने एना एक मिनिट पेला मारी उपर सुप्रीम कोटना फोन चालता होई जे केस चालता है वडतालना मोटा मोटा व्यास्पीट उपर बेश्वानो टाइम थे होई कथानो टाइम थे होई निचे उभावबा 15-20 मिट कथा मोडी कराविये और एक निर्णे लिवानों महत्वनों केटली मोटी आटी घुटी उकेलवानी होई और एक प्ली उपादी होई ये उपादी छोडिन एकज मिनिट गुरुजी पाचा कथा करवा माटे जे स्वस्तता वाडा थाई जाए येमना चेहरावपर एज कथानों मूड आवी जाए तमें विचारो आकोनी स्थिती छे समझु मानस सामान्यरिते केवाई सास्त्र मैंने ज्नानी मानस कीदो एने सास्त्र मा स्थित प्रग्ण मानस कीदो दुखेस वनुद विग्णमना सुखेसु विगतस प्रोह मोटु दूख आवी पड़े डुंगरा जेवू एट चलाय मानना थाई गम्येकलु सुख आवी पड़े ये चक्की न जाई दुखेस्वनुद विग्णमनाह सुखेसु विगतस्प्रोह वीतराग भयक्रोध स्थित धिर मुनी रुच्यते पेल्ली वाद येना जीवनमा सदा आनंद होई परंत येनों आनंद येवो न होई कि बिजाना रदयना आनंदने छिन्वी ले आजे मानस आनंदी थाए हस्तो होई पन क्या रे हस्ये बिजानु दुख होईने कागडानु हस्वू औने डेड़कानु मरवू मानस नुँ सूख औने आनंद पने वो छेक बिजाना दुखने वधार नारो छे आजे कळ युगमा जारे आनो आनंद येवो न होई एतलो सारो आनंद होई पोते तो आनंद मा रहे पणि एनी आसपास नी व्यक्ती पन एना आनंद ने जोईने ये पन हम्मेशा आनंद मा रही सके नंबर बे एक एक मुद्धा सांबलवा जिवाची समझू मानसोई दरेके गम्मे एतली पोतानी तिका टिपनी थाए तो पन क्यारे स्वस्थता गुमावे नहीं भूल थय होई तो सुधार्वा माटे प्रामाणिक रहे अथवा कोईकनों मिथ्य आक्षेप होई तो क्यारे ध्यानमा न ले ए आक्षेप तमारा जिवनमा वास्तविक बनीने छवाई न जाई ते अंगे ए सतत जागरुक होई सास्त्रमा जो बद्धी वाटो किताजीमा बारमाध्यायमा तूल्य निंदा स्थुतिर्मोंनह मोनी शंतुष्ट एन केनचीत कोई निंदा करे, कोई स्तूती करे, यह स्वस्थ रहे, क्यो रहे? आपने कोई बोव वखाण करया होई ने, तो मानस नेम त्राजवाव पर जोखो ने, तो बे किलो लोई चड़ी जाई वखाण के जीविती वस्तू ना थी, अने जो कोई एकड नबलो सब्द बोईला होई ने, आपने हामे आपने पिला मंदीर मां जोयोतो ना, आमें अरिस बेन पुछा में केस जोयलो, रुबरु दाखलो जोयलो, बोलो, मंदीर मां महा भारत, लाईव पाचु यह, एक सब्द मां बोलो महमा एकडम सारवाम ताजो माजो चना जो मानस्थन टनाटन बेठो होई, एक सब्द जो बोलाई जैत, एकलो बदो एक चेंज थाई जाई, कारण अनसम्जुनू लक्षन छे, सोकरेटिस जता हता, एनू एक मानसे अपमान केरू, क्ये वो अपमान केरू? सांबल जो, सोकर मानसों नी वत्चे, आवो मोटो गनानी, पीड, प्रवड, प्रतिष्ठित मानस लात मारी, बदा मानसों पकड़िली दो, सोकरेटिस जो, ना, एन। छोड़ी मुको, एन। छोड़ावी दी दो, लोको ए प्रतिकार करेओ, कि तमे एन। छोड़ावी सुकम मुग्यो, आव गध्यडवावीन, मने लात मारी गयो होत्तो, तो तमे सुकरत, इतो मारेजने लात, एनो तो, थड़ू बोलो, मानसों आवो बोल्या, त्यारे सोकरेटिसे कईू, कि आ मानसों सोभाव एवो छे हमजीलो तमे, पन तमे नी साथे वर्तन जार एवो करो छोने, त्यारे एतो ह हलको थाई छे, पन तमे पन हलका थाओ छो, हुँ पन हलको थाओ छो, ए कोण छे न थी जोवानू, आपड़े कोण छे जोवानू छे आपड़ा संप्रदाई मा पन एवी घणी बदी घटनाओ गटी छे, जाहर मा मान अपमान थाई अने ये सहन करवू, महराजे मुट्टम मुटी वात करी छे सागर मा, मान अने अपमान नी असर थाई छेने, एज आपड़ामा माईक भाव छे, और ए माईक भाव जिया सुधी छेने, त्या सुधी भगवान नी अमाईक वातो आपनने नई समझाई, आ सास्त्रनी दिव्य वातो आपनने नई समझाई, आ संतोनी कथावार्तानी जे वात साची छे यह आपणा अंतरमा नई उत्रे कारण के आपणे मान अने अभिमान्ती भर्याच छिए नंबर 3 आपंदर मुद्ध आपणे वाजवाचे आजे केटलामा नंबर छे या नंबर 3 तमने स्नेह गमे छे तमने कोई प्रेम्थी बोलावे त्ये गमे छे कोई स्मीत विनई दाखवे ए गमे छे तुकमा आ प्रकारनों अन्यनों विहवार जो तमने गमे छे तो तमे पण बिजा प्रत्य एवोज विहवार दाखवो तमने कोई मान आपए ते सारू लागे छे तो तमे पण अन्यने मान आपता प्रथम सिखो अमानी मानदो नित्यम साधुना लक्षनमा लख्यू मान मागे नहीं पड़ हम्मेसा बिजाने मान आपतो रहे पुझ्य ध्यानी स्वामी नियाज याद करिया अपड़े कितला मोटा संत अता कितला मोटा संत अम्मेशा स्वामी एम बोलता, मैं तो स्वामी ना प्रवच्ण इंडिया तो त्यारे स्वामी ने सांबलेला, उतो बहु नानो साथुचु, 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 ए भुम प्रिष्टर नाई कोमन मेन छु आप बोलवु एपण बहु मोटी वाद छे लागे आपन ने इत्या जैने पछी पोते पोतानी मोटाई छुपावे अने बिजानी मोटाई नहोई तोपणे ने बिरदावे समझू मानस नू लक्षन छे साची समझन आछे साचू ग्नान आछे नंबर चार बोलुवा करता सांबडवानू वधू पसंद करे बोलो दुनिया ना कितला मानस वाफ होलो करता से मामा वारम वारतम ने कहुँछू सिंपल मेसेज अफ गोड भगवाने आपन ने जीव एक आपी छे कान बे आए पाछे इट मीन्स बराबर सांबडवानू वधू पसंद करो वात चितनी कुसरता सब्दो नी जाग जमक वाग पतुता थी दूर रहो रदैनी वाणी ने बाहिय संगार नो कस्षो खप न थी एक अमेरिकन पत्रकार बिजा विश्वेदुनों समय हतो पूरू थाए ने भारत देश आजात थाई अटली मोटी करांती अंग्रेजुनी सामे भारत देशे करी only because of महात्मा गांधी महात्मा गांधीनों इंटर्युलेवा माटे ब्रिटेन थी पत्रकार साबर मती आश्रम अमदावद पोचे कोन गांधी केवा गांधी अंग्रेजुने काढ़ेवा गांधी आश्रमनी बहर ओसरीमा एकदम नीचे जमीन उपर महात्मा गांधीने बेठिला जोया पेला तो विचारपन नो तो कल्पना पन तो आ गांधी छे बदाने पूछेन कोई परीचे है पो आ महात्मा गांधी पत्रकार ना मनमा एकलो बदो भाव घटी गोई आओ गांधी आणे अंग्रेजुने काढ़ी मुक्या आखा देशने आजाद कर्यो आविजिट पोसिब कोई आडंबर नहीं कोई भवको नहीं बराबर पड़ महात्मा गांधी नी साथे सुछे जानवा माते पत्रकार ब्रिटें थे है वो हतो एक दिवस रहे ये पत्रकार जे नोंद लिधी छेने आपने सांबलियाने तो पन आपन ने थाई के बाहिया आडंबर थी समझू मान अस लगभग दूर होई सद्गुरु गुणात्याने स्वामी नी वाद खबर छेने आज मंदिर के महंजी कहा मिलेंगे स्वामी तो कच्छोटो वाली ने वासिदू करता था निस्कुलान स्वामी नी वाद धोलेरानी स्वामीनु किर्तन सांबली औन प्रभावित थाईन एक अंग्रेज स्वामी केवा कवी महान छे जानवा मलवा माटे आवे औन निस्कुलान स्वामी कमान घडवानु काम करे आज जुन इतला बदा मुं केवा एमागो छू रदैनी वानी ने बाहिये संगार नो कसो खप न थी अधभूत वातो छे नंबर पांच तमारी नजिक आववा मागती कोईपण व्यक्ती तेमा रसलो केवी दिते तो तेनी समस्याने समझो तेने उकेलवानो पुरो प्रयत्म करो अने तेना दुखमा तमे सहभागी बनो आ पंदर वात ना नी जे पड़ आ समझन आवी स्थिती जो मानस ना जिवन मा आवी जाईने भगवान स्वामी नारेयन आप्रुत्वियू परहता आ 15-15 वाद महराद ना जीवन में अटली अदभूत मुक्तानन स्वामी ना जीवन में अटली अदभूत आपना पुझ्यपाद गुरुजी ना जीवन मा तमें जोन डगले पगले आ एक एक वाद ना दर्सन थाई एक नानो बालक गुरुजीने मलवावे, बेठो होई, एनी साथे बेशे, एनी तमाम वाद सांभले, बार वागया सुधी, रातना बे वागया सुधी, नाना बालक नी वाद सांभले, एने समझे, एनुक एक दूख होई, आज ए बालक हाजर नथी बाकिये, अमना तमने वाद करात एक नुभवनी वाद, एक नाना बालक ने केटलो मोटो गुरुजीनों अनुभव थयो, केम मोटा पूरूस, एनु एककज लक्से होई, एन केन प्रकारे करिने सामे वाडा जीवने सुक, केम आपवू, एनु दुख ओछु केम करवू, एना माटे पूरो प्रयत्न करे, आपणे लगबग सामे ना दुख ने ओछु करवाईचता न थी, सामे वाडानों उप्योग करी आपणी जातने सुखी करवाईचिये ची, आ मोट्टाम मोटू अगनान के भूल, के मिस कोम्यूनिकेशन जे गण नमबर छो, दरेक काम उत्साह अने धगस्थी करो, एक लगनिती जुड़ाई जाओ, बीजाने उत्साहित करता रहो, तेने करेला कारियने कलाने अन्यसिद्धीने बिरदावता रहो, तमारों उत्साह सामेना रदे माँ ठासीने भरी दो, पन कोई अपेक्सा विना, छेल्ल बोलो आवात रहे खरी, कोई पन प्रकारनी अपेक्सा विना, मैं कईयों आजे प्रोब्लेम जे छे, अपेक्सा जे वत्ती जाई छे, ये प्रोब्लेम छे, 21 मी सदीना त्रण मुटा अभिसाप छे, आकांग्सा मानसनी दिवसे दिवसे वत्ती जाई छे, आज थी वर्सो पेला छोक्रावा जनमता नाना बालक होई, पांच वर्स तुदी बालकने कपडा पन पेरावता नोता, तो ये बालको हेप्पी रेता था, सुख्यती जीवन जीवता था, आजे बालक जनमे ए पेला, जनमता पेला, कपडासों रूम, रंग, रोगान, केक्ली साधन, सुव येनी सामे आक्षेपो वधी रहा चे, कुतनी नानी भूल, बिजावपर नाखी देवी, एका बिजावपर आक्षेपो करवा, सम्मन्दो कड़ोडर भूस तमे जो चारे बाजु तूटे चेनू कारण जा चेनू, अने त्रीजा नंबर मा आदत, मानसनी दिवसेन दिवसे खोटी आदतो वधी रही चे, आ बालको सिबीर मा आवे, सुन सिखवा मले ने, मुट्टाम मुटी वस्तू, नाना बालक होई निर्दोस चे, कोरी स्लेट चे, येमा तमे राम लखोतो पन लखाई, रावन लखोतो पन लखाई, नाना बालक ने ग्नान अप्पनी जरूर न संतो, तमे जो आजी चेश्टा संतो बधा बेश्टा करता आता, तो बद्धा बालको चेश्टा आवडे, ना आवडे, पन बद्धा चेश्टा मा बेठा, अमारो नानो सिव पन बेठो, मोक्ष नो तो बाक ए बेश्त आता आजे, आमना बेश्य अलपेस बगण, पन बालक बालक ने जोएने पाछो फिसी जाए येने आदत खोटी न पड़े एतला माटे आ सिबीर मा मुखले आ सिबीर मा आवे ये बालक गणू बधू सिखीने जाए एतली बधी वाद आ त्रण दिवस्मा नाना बालको सिख्षे अतला नाना बालको छे पन एतली मुटी मिलकत अभिमन्यू माता ना गर्भमा आता । खबर चेने माता ना गर्भमा एने चक्रव्यूग तोड़वानू सिखीली द बालक नानो छे आपणरे मिलागे अनसमजू छे अंग्नानीолी भूल छे अग्नानी नसी अम्जू ननसी आपणि बध्धी प्रिया अपणी बद्धी बाबत ये बालक अनुभवे छे जुए छे बराबर विचारीन जुए छे समय आवसे ने तेर बद्धानु रिहरसल करसे बद्धानु अनुकरण करवानों छे एतला माटे माता पिता घर्नु जो वातारण दिविये बनावी देईने माता पितानों जीवन जो सित्ताने राम जेव बनेने तो दिकरातों लव अने कुस जवा बनवाना जे नंबर साथ एक एक वात बहुत सरस्ट छे धर्म, निती, अने प्रामानिक्ता एनु हम्मेशा जीवनमा ध्यान राखे एनु जीवन धर्ममाई होई नहितिक ताथी भर्यू होई प्रामानिक्ता थी पूर्ण होई केवी प्रामानिक्ता, केवी निती मत्ता, एक बे ना निवात जोईये मयाराम भट MNX3 वर्षो पेला निवात कडलू साचवा, आथनू कडू साचवा पेलू पटारामा मुकी राख्यू, सोनानू आ कडू, समय घणो जतोरेयो, मैराम भट भुली गया, तमे जानो छो, भट जी एक दीक पटारो खोईलो, सोनानू एक कडलू जोयू, या देवू आतो पेला बेन मने आपी गया ये छे, पण मनमायम थेयू, के एक कडलू तो कोई पे, बिजू क्या गयू, डरी गया, माक्से तो सू थसे, एवून एवू, खर्चो करीने बिजू कडू बनेवू, अने बनने तयार करी, सामेथी पेला बेन ने केवा गया, तमें लई जाओ, आतो मारी धरोहर, महाराथी सच्वासे ने, त्यारे पेला बेन एम केवाला गय के आप बे कड़ा में न थिया, पर मारू तो एक कच छे, बड़ जी के ना, कोई एक आपे बे होई, पेला बेन पन प्रामानिक, पन आपन नेम थाई, मनमा एक संकल पथयो, के महाराथी कोईनू खोटू लेवाई तो नहीं जाए ने, केटली प्रामानिक ता, तमें जो, स् खेतरना मालिक ने पुछू, महाराथ दातन माटे पुछू पड़े, केम, पराई मिलकत छे, यहने तमें लोचो, तो मालिक नी परमिसन ना जोई है, जोबन पगी जेवा लुटाराने, महाराजी केटली कड़क सिख्षा आपी, एक दातन नी चोरी माटे, इने माफी आखे आखू, गई भेश पानी में, जो क्या आपड़ा लोयाधाम परिवार में भक्तों छे, हमना एक भक्त नो फोन आए वो, के वोल्माट माथी एक वस्तु लेता, एकाद वस्तु वधारे रिंग थे गई, जानिन लैली दी, के अजाने लैली दी, लैली दी, कथा साइम आबलापची बहु दूख थयो, बहु पस्चात आप थयो, फोन केलो, के स्वामी कहिक आप भूल थाइत गई छे आवे, तो कहिक येनू प्राइश्चीत सूं करवू, आपना लोयाधाम परिवार माँ एवाहरी भक्तों छे, एवाहरी भक्तों छे, मन्थी पन कोईनू अह थाई, ये नथी इच्टा, मन्थी पन कोईनू भूंडू थाई, येवू नथी इच्टा, जीवनमा हम्मेशा धर्मने, नितिने, प्रामानिक्ताने प्राधन्य आपे, गम्येवू मोटू दूख आवे तो पन धर्मनों मार्ग चुके नहीं, आपड़ा नाननना बालको सिबीर मा आवे छे, एमा थी एक नानी वादतमने करू, ओहयो वाड़ा मयूर भगत, जेना बे नाना बालको स्वयम अने सोहम केतला नाना छे, केतली नानी उम्मर छे, मेकन मा जे सिबीर थाई, एमा विडियो प्रेजेंटेशन मा, चोकलेट वगेरे मा प्राणियोंनी हिंसा करी केविरी तेवू मेरे चे नानी वाद बतावेली, एक्स्प्लेन करेली, आ बन्ये नाना बालको घरे गया, कोई पण केंडी होई, पेला वाचे, तपास करे, येना पप्पाने खबर ना होई, एकली पेला मोटा दीकरा सोहमने खबर पड़ी जाई, पप्पा केंडी न चाले, आपने नव पराई, एना माता पिताने आनंद एवात नोचेक स्वामी, आ बालको अटला नाना छे, चता सिबीर माथ येकली मोटी वस्तु सिखिने आएवा, आवीन आवी धर्मनी वाद एना जिवन माजो कायम माटे रहे ने, ये क्यारे दुखी थायाज, नहीं, आठमी वाद, पोते पोतानू जिवन-जिवो, बिजानू जिवन-जिवा माँ समयने बर्बाद न करो, बिजाने माटे जिवन-जिवो, तेमा जिवननी सार्थक्ता चे, सतत निजसामी द्रष्टी राखो, अन्यनी कुथली पोताना रदैमा गंदवार उभो करे चे, आपने आपनों जीवन धन्य बनी जीविए आपने सांकाजे कोई अन्य बनी जीविए गुजराती मां आनंदी कागडानी वाद छे पौँ सरसा नानी वाद एक कागडो होतो एने एक दियुस अरिशामा पोतानू मोडुजोय बहुँ दोखी थाईयो कि उँँ आतलो बदो काड़ो उँँ आतलो बदो काड़ो औने आनंद एने दुख्ये वादनों वधी गयुँ जयरेने हंस ने जोयो वुँ आतलो काड़ो औने हंस आतलो धोडो भगवाने मने आतली पन धोड़ाई ना आपी एक जिग्याई पन एक पांक पन धोड़ी ना करी नहीं कागडओ अती दुखी थेयो हंस पासे गयो हंस ने कहवाला लाग्यो हंस मने तारा जब दुनिया मां कोई सुखी मानस देखातो न थी बै कारण सु હું કેટલો કાળો છુ અને તું કેટલો ધોળો છે તેર હંસ રડવા લગ્યો કેં ભાય રડે છે તું તો સુખી છે હાવ ફીકો લાગુ પોપટ તો કેવો સરસ મજાનો આખો લીલો ચાચેની પાછે લાલ સારુ સારુ ખાવા મળે ને કેવાલા યો તારા જેવો કોઈ સુખી નથી પોપટ કહે હુપણ એમજ માન્તો હતો એપણ દુખી હતો કારણ સું એને જકવ તારા જઓ મને બનાવી દે કાગળો મોર પાશે પોજ્યો મોર એક મોટા પ્રાણી સંગ્રાલેમાં પાં સમેચી વિચારતો તો કાદ દુન્યા મોં દુખી કોણ શુખી છે કોણ સાચો સુખી જોતો હતો મે બદ્ધા પંખ્ દુખી જોયા પેણ આ દુન્યા મે એકત સુખી પંખી છે કાગળો કાગળો કે તું મને સુખી માને છે કેભી રીત મે તો દુખી છુ કારે રડતા રડતા પિંજરામાં રહેલો મોરેમ બોલ્યો કે આ દુન્યાના બદ્ધા પ્રાણી પોપટ હોયને પણ પીંજરામાં રાખે હંશને પોકો પીંજરામાં પૂરે છે મોરને તો પીંજરામાં પૂરિદે બીજાનું જોઈને ન જીવે ભગવાને જેટલો આએપુ જેઆપુ અને જેવં આએપુ એમાં એટલો સુખીને સંતોસી હોય આપણે ત્યાવી ઘણી બધી વારતા ઓ છે સાસ્ત્રોમાં આં સમજણનો બઓ સ્રિષ્ઠ પ્રકાર છે નવમી એક સાથે એકજ વક્તે બધી વસ્તુ પ્રાપતર નથી કરી સકાતી માટે સફળતા અને નિસ્ફળતા ભગવાન ઉપર છોડી દેવુ પણ પોતે જીવનમાં ધીરજ ગુમાવી નહી દસમી બાબત અમેશા બીજાના ગુણને જુવે બીજાની નજીવી પ્રકુરુતી સ્વભાવુ કે દોસ તેના ઉપર ક્યારે નજર ન કરે અગ્યારમી બાબત તમે બીજાકરતા ઉ ઉચો છો એક શત્ય ઘટન પંડીતુનું સમેલન ઈસમેલનમાં દક્ષિન ભારતના ઉતરભારતના પંડિતો ભેગા પંડિતો મૂટા પંડિતો સેટલેને બેશ્વમાટેકે ઉચો આસન સારુ આસના પેલુ વીજા બધા બેઠેલા આત દક્ષણી પંડિતો એમ બૂલ્ય પ્રવચનમાં કે જુઓ અમારુ આસન ઉચું છેને એના થી સિદ્ધ થઈ જાએ છે કે અમે આ બધા કરતા ઉચા છે એ મહાન છે બીજા વિદવાનુને આવાત ગમી નઈ નથી અમે નિચે બેટા છેને એટલે તમે માન છો કેટ્ડી સરસવાત ઉચા પણાનું સ્વમાન મહાનું ગુણ્યલ પણાનું સમજું પણાનું સ્વમાનુને સુન્ય કરી નાખે બાર નંબર સમુહમાં રહી સકે સમજું માનસ આનું સમજું કોય સાથે ભળી નસકે ભળી જાઈ બીજાની વાત સાંબલી સકે સૂભ વિચારને વાગોલી સકે અન્ય ને કહી પણ સકે અને અન્ય પાસેતી મેલવી પણ સકે તેર નંબરની વાદ વિશવાસ એ જિવનનો સવાસ છે પ્રાણ છે ક્યારે પણ કોઈ પણ સાથે વિશવાસ વિશવાસ ઘાત ન કરે ચવૂદ નંબરની વાદ માન વાચક વાની નો વિહવાર કરે બીજા થકી એવી અપએક્સા ન ન રાખો દંબરહીત વર્તો જેવા અંદર એવાજ બહાર આવી રીતે નિખાલસ વર્તે વચના મૃતમા ભગવાની જેવા કરવા જેવા સાધુ ના લક્ષનમાં મહાજ એમ બોલ્ય એસાધુ જેવા બહાર હોય એમ આસા વાદી રહો મોળા વિચારને તિરાં જલી આપો ભગવાન અને મોટા પૂરુસ એમારી સાથેત છે આવો આતમ આ સમજણ ડગલે ને પગલે આપણને કામ લાગે વી છે પેના પેના પેવી છે ભોસરસં અંરેજીના લેખકે લખું લખું અંરસં પેના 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 સમજણ તમારા દુખને દૂર નથી કરીતી બટ ટેવસં પાવર તો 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 યું પાવર ટો ટો ટોલેરટ ઇથ પણ સમજણ તમને દુખ સહન કરવાની સકતી ચોકસ આપે છે પણ સમજણ તમને દુખ સહન કરવાની સકતી ચોકસ આપે છે સમજણ દુખને દૂર નથી કરતી પણ દુખને સહન કરવાની સકતી આપે છે એતલા માટે સમજું માનસ એ દુખને સહી સકે છે અનં સમજું માનસ દુખને સહી નથી સકતો એતલું સર્સ અંગ્રે જીમાં લખીં છે ખણા લેકો કોય અંડરસ્ટેનીંગ ઉપર મેચોરીટી ઉપર મેચોરીટી એને ક્યારે ગોણ નકરીએ બસ આવીરીતે જીવન જીવીએ તો પણ ઠાકોર્જી આપણી સાથે છે એવા આપણે ડગલે ન